भारत में इलायची का प्रयोग प्राचीन काल से चला आ रहा है, चाहे वह पूजा पाठ हो, मसाले हो या मिठाई बनाने का कार्य हो, सभी में इलायची का प्रयोग होता है। चाय में इलायची डालने से उसका स्वाद बढ़ जाता है। ज्योतिष अनुसार हम आपको इलायची के कुछ ऐसे अचूक लेकिन सरल उपाय या टोटके बता रहे हैं, जो आपके जीवन में सुख और संपत्ति को बढ़ाने में काम आ सकते हैं। शुक्र का उपाय। यदि आपका शुक्र कमजोर है या खराब असर दे रहा है तो एक लोटा जल लेकर दो बड़ी इलायची डालकर पानी के आधा होने तक उबालें, फिर इस पानी को अपने नहाने वाले पानी में मिलाकर स्नान करें। स्नान करते वक्त पवित्रता का ध्यान रखें। वाहन से जुड़े मामलों में भी यह उपाय लाभकारी है। नहाते समय शुक्र के निम्न श्लोक का पाठ करें। ओम जयंती मंगला काली भद्रा काली दुर्गा क्षमा शिवा धात्री स्वाहा स्वधा। इस उपाय से आपके सभी रोगों और शोकों का निवारण होगा। शीघ्र विवाह के लिए यदि विवाह में विलंब हो रहा है तो यह प्रयोग शुक्ल पक्ष के प्रथम गुरुवार को किया जा सकता है। इस प्रयोग में मंदिर में गुरुवार की शाम को दो हरी इलायची के साथ पांच प्रकार की मिठाई और शुद्ध घी के दीपक के साथ जल अर्पित करना चाहिए। यदि स्त्री हैं तो पीले गुरुवार करें और पुरुष हैं तो शुक्रवार करें। पति पत्नी में प्रेम स्थापित करने के लिए अगर पति का पत्नी के प्रति प्यार कम हो गया हो तो श्री कृष्ण का स्मरण कर शुक्रवार के दिन तीन इलायची अपने बदन से स्पर्श करके पल्लू या रुमाल में बांध कर अपने पास ही रखे। शनिवार की सुबह वह इलायची पीस कर किसी भी व्यंजन में मिलाकर पति को खिला दें। ऐसा तीन शुक्रवार को करना है तो लाभ मिलेगा। इसके अलावा यह उपाय रविवार को भी कर सकते हैं। शिक्षा में सफलता के लिए शुक्ल पक्ष के पहले बृहस्पतिवार को सूर्यास्त से ठीक आधा घंटा पहले बड़ के पत्ते पर पांच अलग अलग प्रकार की मिठाइयां तथा दो छोटी इलायची पीपल के वृक्ष के नीचे श्रद्धा भाव से रखें और अपनी शिक्षा के प्रति कामना करें। घर आते समय पीछे मुड़कर न देखें। इस प्रकार बिना क्रम टूटे तीन बृहस्पतिवार करें।